ये तीन गलतियाँ अगर आपने अपने घर के मंदिर में की हैं तो इन्हें तुरंत ठीक कर लें, नहीं तो हो सकते हैं बर्बाद। और तीसरी वाली गलती तो ज़्यादातर लोगों ने की होगी। अपने घर के मंदिर में हम जाने अनजाने कुछ ऐसी चीज़ें रख लेते हैं जिनसे हमारा दुर्भाग्य शुरू हो जाता है। सबसे पहली चीज़, मंदिर में साधु संतों या मृत परिजनों की मूर्ति या तस्वीर नहीं रखनी चाहिए। ये साधु संत या मृत परिजन आपके लिए पूजनीय हो सकते हैं, परंतु इन्हें देवी देवताओं का स्थान देने से देवी देवता रुष्ट हो जाते हैं और आपका दुर्भाग्य शुरू हो जाता है। नंबर दो, टूटे हुए चावल। टूटे हुए चावल ना तो मंदिर में रखने चाहिए, ना ही इन्हें पूजा के लिए इस्तेमाल किया जाना चाहिए। तीसरा वाला जानने से पहले यदि आप गणेश भगवान को मानते हैं तो कमेंट्स में ओम गणपति लिख के चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ज़्यादातर लोग अपने मंदिर में बहुत सारे भगवानों की मूर्तियाँ या तस्वीरें रख लेते हैं, जिनकी वो कभी पूजा भी नहीं करते। मंदिर में तीन, पाँच या सात मूर्तियाँ कभी भी नहीं रखनी चाहिए। मंदिर में प्रथम पूज्य गणेश भगवान के साथ जिस भगवान के आप भक्त हैं, केवल उनकी मूर्ति रखें। घर में यदि अलग अलग लोग अलग अलग देवी देवता के भक्त हैं तो उनकी मूर्ति भी रख सकते हैं, परंतु ऐसी कोई मूर्ति ना रखें जिनकी पूजा अर्चना आप नियमित रूप से नहीं करते।